Jos is the T twenty cricket boss. सुनहरे अल्फाजों में लिखा जाएगा इस क्रिकेटर का नाम। जब भी रनचेज में शतक बनाता है, अपनी टीम को जीत दिलाता है। इतना हाई लेवल कॉन्फिडेंस की सामने वाली टीम की हो जाती है सिट्टी पिट्टी गुम। जीता मैच हारी के के बाजी पलटते ही शाहरुख खान का चेहरा उतर गया। स्टेडियम में छा गया सन्नाटा, सुनील नरेन का शतक गया बेकार। श्रेयस अय्यर हो गए परेशान। गुस्से में दिखे गौतम गंभीर। कोलकाता को अपने ग्राउंड में मिली सीजन की पहली हार। फुल पैसा वसूल मैच में आखिरी गेंद पर जीता राजस्थान। शानदार शुरुआत, फिर मिडल ओवर में स्लो हुई रफ्तार। आखिर के पांच ओवर में गेंदबाजों की हुई जमकर कुटाई। अकेले दम पर जोस बटलर ने राजस्थान की काया पलटाई। ipl 17 के इकतीसवें मैच को राजस्थान रॉयल्स ने एक रोमांचक मुकाबले में जीत दर्ज की। टीम के ओपनर बल्लेबाज जोस बटलर ने गजब का खेल दिखाया। ऐसा कॉन्फिडेंस की सामने वाली टीम की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। आखिरी के तीन ओवर में अकेले 48 रन बनाकर अपनी टीम को जीत दिलाई। इस दौरान जोस बटलर ने कोई सिंगल नहीं लिया। हालांकि जोस बटलर को बीच में कई बार सिंगल लेने का मौका मिला, लेकिन दूसरे साइड पर गेंदबाज बैटर होने की वजह से उन्होंने अकेले दम पर टीम को जीत दिलाई। ऐसा cricket की दुनिया में बहुत कम देखने को मिलता है कि अकेले एक छोर पर खड़ा प्लेयर अपनी टीम को जीत दिला दे। जॉस बटलर ने राजस्थान रॉयल्स को जीत दिलाने के दौरान शतक भी लगाया है। यह उनका ipl में सातवां और इस सीजन का सफल रन चेस करते हुए दूसरा शतक है। अभी चार दिन पहले ही टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा का भी शतक रन चेस के दौरान आया, लेकिन वो अपनी टीम को जीत नहीं दिला पाए, जबकि इसी सीजन में जोस बटलर ने दो बार शतक लगाते हुए अपनी टीम को जीत दिलाई। सबसे खास बात यह है कि जोस बटलर ने अपने शतक का नहीं बल्कि अपनी टीम की जीत का जश्न मनाया। इस प्लेयर से तमाम उन प्लेयर को सीख लेनी चाहिए जो cricket खेलते हैं। टीम अपने देश की हो या फिर फ्रेंचाइज टीम, जीत सबसे अहम है, ना कि शतक। बता दें कि जोस बटलर ने अपने ipl करियर के सात शतकों में तीन शतक रन चेस करते हुए बनाए, जबकि विराट कोहली और बेन स्टोक्स ने रन चेस करते हुए दो शतक बनाए। मैच की बात करें तो चौदहवें ओवर तक मैच पूरी तरह कोलकाता के हाथ में था। चौदहवें ओवर के बाद राजस्थान रॉयल्स को छत्तीस गेंदों पर छियानवे रन चाहिए थे, लेकिन तब तक जोस बटलर का बल्ला नहीं चल रहा था, वो अपनी फिफ्टी तक नहीं पूरी कर पाए। लेकिन पंद्रहवें ओवर के बाद जोस बटलर ने खुलकर खेलना शुरू किया। फिर उसके बाद जो भी गेंदबाज सामने आया जमकर कुटाई की। दो ओवर में उनको पावल का भी साथ मिला, लेकिन सत्रहवें ओवर में पावल के आउट हो जाने के बाद अकेले जोस बटलर ने छियालीस रन बनाकर जीत दिलाई। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने के लिए आई कोलकाता नाइट राइडर की शुरुआत अच्छी नहीं रही। फिल साल्ट को टीम ने पहले विकेट के रूप में खोया। इसके बाद बल्लेबाज अंगकृष रघुवंशी बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो गए। उन्होंने अठारह गेंदों में तीस रन बनाए और सुनील नरेन के साथ पिचासी रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी की। कप्तान संजू सैमसन ने गेंदबाजी के लिए कुलदीप सेन को भेजा, जिसके बाद उन्होंने अंगकृष रघुवंशी को पवेलियन का रास्ता दिखाया। कप्तान श्रेयस अय्यर का बल्ला भी खामोश रहा। युजवेंद्र चहल की गेंद पर वो ग्यारह रन के निजी स्कोर पर आउट हुए। अंगकृष रघुवंशी और श्रेयस अय्यर का विकेट गिर जाने के बाद भी कोलकाता की रन गति में कोई गिरावट नहीं आई। सुनील नरेन और आंद्रे रसेल ने मिलकर पारी को संभाला। हालांकि सत्रहवें ओवर में गेंदबाजी के लिए आवेश खान आए और उन्होंने आंद्रे रसेल का विकेट झटका। इस बीच सुनील नरेन ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर ipl के इतिहास का अपना पहला शतक पूरा किया। उन्होंने छप्पन गेंदों पर तेरह चौके और छह छक्कों की मदद से 109 रन की पारी खेली, जिसका अंत ट्रेंट बोल्ट ने किया। अंत में रिंकू सिंह बिना कोई मौका गंवाए छक्के चौके जड़ना शुरू कर देते हैं और नौ गेंदों पर 20 रन का योगदान देते हुए टीम के स्कोर को 223 रन तक पहुँचा दिया। राजस्थान रॉयल्स की ओर से आवेश खान और कुलदीप यादव ने दो दो विकेट हासिल किए, जबकि युजवेंद्र चहल और ट्रेंट बोल्ट के हाथ एक एक सफलताएँ लगी। जवाबी पारी में बल्लेबाजी के लिए आई राजस्थान रॉयल्स की शुरुआत बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। सौ रन के स्कोर पर ही टीम ने अपने चार विकेट गंवा दिए। यशस्वी जायसवाल उन्नीस रन बनाकर आउट हुए, जबकि संजू सैमसन के बल्ले से बारह रन ही निकले। रियान पराग ने चौदह गेंदों पर चौंतीस रन जड़कर योगदान दिया। ध्रुव जुरेल के दो रन के नीचे स्कोर पर आउट हो जाने के बाद राजस्थान की पारी लड़खड़ाती नज़र आई, लेकिन जोस बटलर ने एक छोर पर खड़े रहकर मैच का रुख ही बदल दिया। छक्के चौकों की बरसात कर उन्होंने जमकर रन कूटे। जोस बटलर ने 60 गेंदों पर 107 रन बनाए। इस दौरान वो नौ चौके और छह छक्के जमाने में सफल रहे। उनकी इस पारी ने राजस्थान को हारा हुआ मैच जिता दिया। रविचंद्रन अश्विन और।